अगर आपने अपना पासपोर्ट अप्लाई किया है नया या री इशू के लिए और आप दी गई अपॉइंटमेंट डेट पे ऑफिस नहीं जा सके या फिर आप ऑफिस गए थे, वहाँ पे कोई डॉक्यूमेंट की कमी के कारण आपको एक नई डेट दी गई ऑफिसर्स के द्वारा, लेकिन वहाँ पे आप दोबारा उस डेट पे नहीं जा सके, तो आप कैसे खुद से रीशेड्यूल करेंगे अपना अपॉइंटमेंट, जानने के लिए इस वीडियो में बने रहे। हेलो फ्रेंड्स, मैं अजहर और आप देख रहे हैं your online workmate का एक नया वीडियो। आज मैं अपने एक क्लाइंट का केस डिस्कस करूंगा आपके साथ, जिन्होंने अपने पासपोर्ट को री इशू करने के लिए अप्लाई किया था। वो सारे डॉक्यूमेंट्स ले जाना भूल गए, जैसे कि उनसे मांगा क्या गया था कि आप हाई स्कूल रिजल्ट तो दे रहे हैं, साथ ही आप सर्टिफिकेट भी दीजिए, जिसको हम सनद बोलते हैं, वो भी ज़रूरी है ले जाना। लेकिन वो पासपोर्ट ऑफिस सनद नहीं ले गए थे, सर्टिफिकेट नहीं ले गए थे। तो वहाँ के जो पासपोर्ट सेवा केंद्र के ऑफिसर थे, उन्होंने एक, एक हफ्ते बाद की डेट दे दी उनको। तो एक हफ्ते बाद वो वहाँ पे नहीं गए, क्योंकि वो रिज़ल्ट या उनका जो सर्टिफिकेट था वो मिल नहीं रहा था, उनको खो गया था। तो अब जाके वो मिल गया है, लेकिन वो डेट मिस हो गई है। अब किस तरह से वो पासपोर्ट ऑफिस जाएंगे दोबारा, उसी के बारे में आज इस वीडियो में बताया गया है। तो कैसे हम रीशेड्यूल करेंगे उस अपॉइंटमेंट को ऑफिस जाने के लिए, जानने के लिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर। आपको ये भी पता होना चाहिए कि अगर आपने एक बार पंद्रह सौ रुपये पेमेंट कर दी है अपॉइंटमेंट के लिए, तो आप मैक्सिमम तीन बार अपॉइंटमेंट निकाल सकते हैं, जहां पे कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं देना होगा। तो किस तरह से रीशेड्यूलिंग का अपॉइंटमेंट लिया जाता है, जानने के लिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, पसंद आने पर लाइक करिएगा और जिसको ज़रूरत है उसके लिए इस वीडियो को शेयर करिएगा। तो चलिए आइए देखते हैं और सीखते हैं आगे का। सबसे पहले आपको यूज़र आईडी पासवर्ड डाल के एंटर कर लेना है। तो मैं यहाँ पे लॉगिन आईडी फिल करता हूँ और कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा, पासवर्ड डालने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड फिल करना है और नीचे दिया गया कैप्चा को भी फिल कर लेना है। उसके बाद जब आप लॉगिन करेंगे, ये डैशबोर्ड खुल के दिखाई देगा। आपको यहाँ पे व्यू सेव्ड सबमिटेड एप्लीकेशन पे आना है। यहाँ पे जो भी एप्लीकेशंस आपको सेलेक्ट करना है, आप यहाँ पे उसका ए आर एन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मुझे ये अपॉइंटमेंट, इसकी अपॉइंटमेंट फिर से निकालनी है, तो मैं सेलेक्ट करता हूँ। और इनका कुछ डॉक्यूमेंट्स में कमी थी तो इनको दोबारा जाना था, जो डेट मिली थी लेकिन उसमें वो मौजूद नहीं थे, तो फिर से इनको एक अपॉइंटमेंट लेनी होगी। तो यहाँ नीचे मैं पे एंड अपॉइंटमेंट में क्लिक करूँगा और पे एंड शेड्यूल अपॉइंटमेंट पे जैसे ही मैं जाऊँगा तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, क्योंकि मैंने पेमेंट कर दिया और मैक्सिमम तीन बार मैं अपॉइंटमेंट ले सकता हूँ फ्री में। सारे डिटेल आप चेक कर लीजिए और नेक्स्ट करिए। नेक्स्ट करने के बाद आपका पी एस के यहाँ शो कर रहा है। उसके बाद आपको पी एस के यहाँ पे सेलेक्ट करना है और नीचे दिया गया जो कैप्चा उसको फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट करना है। यहाँ पे देखिए पंद्रह जुलाई की डेट अवेलेबल है, लेकिन मुझे डेट उन्नीस जुलाई की चाहिए, तो मैं उन्नीस यहाँ सेलेक्ट करूँगा।
उसके बाद जैसे ही मैं बुक अपॉइंटमेंट में क्लिक करूँगा, अपॉइंटमेंट कंफर्मेशन मैसेज आ गया है, क्लाइंट के मोबाइल पे भी मैसेज चला गया है। ये अपॉइंटमेंट की रिसीप्ट है, इसको आपको यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन या प्रिंट अपॉइंटमेंट आपको फिर से प्रिंट करना है, इसको ओके करना है। ये अपॉइंटमेंट यहाँ बुक हो गई है, इसको आपको डाउनलोड कर लेना है और प्रिंट कर लेना है, जो कि क्लाइंट अपने साथ पासपोर्ट सेवा केंद्र ले जाएगा। इस पर सारी डिटेल दे रखी है कि कितने बजे जाना है, किस डेट पे जाना है, कौन सी टाइमिंग है, ये सारी डिटेल इस अपॉइंटमेंट लेटर में मेंशन है।